तालियों से स्वागत करिए भारत सरकार में मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी और मैं चाहूंगी कि TV9 के इनपुट एडिटर राहुल सिन्हा जी उनको मंच पर लेकर आए और इस सेशन की शुरुआत करें।
और मेरी कोशिश लगातार यही है कि हम ये जो भी सेशन करें वो लोगों से जुड़ा हो, लोगों तक जानकारी पहुंचाने वाला हो। और धर्मेंद्र जी से लगभग मेरे सवाल वैसे ही रहेंगे ताकि जो सरकार सोच रही है वो लोगों तक पहुंच पाए। कुछ चीज़ें, कुछ सवाल लोगों के जहन में होते हैं। सबसे पहला और इम्पोर्टेंट मुद्दा तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति ही है, जिस पर चर्चा करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आज हम भारत के विश्व गुरु बनने की बात कर रहे हैं। ये नीति उस दिशा में कितनी सार्थक होती दिखाई देती है, कितनी महत्वपूर्ण होती दिखाई देती है आपको?
राहुल जी धन्यवाद। आपने शुरुआत राष्ट्रीय शिक्षा नीति से ही किया है। 34 साल के बाद देश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लाया गया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति की दो तीन अगर फीचर मैं आपके सामने प्रारंभ में रखूं कॉन्टेक्स्ट के नाते, भारत की संविधान बनाते हुए जैसे एक बड़ा विमर्श के उपरांत बहुत सारे स्तर पे बहुत चर्चा के उपरांत समाज जीवन की बहुत महत्वपूर्ण लोगों की भागीदारी से एक मसौदा तैयार हुआ जो हमारी पवित्र संविधान के नाम पे जिसको हम मानते हैं। ऐसे ही भारत की पब्लिक पॉलिसी डोमेन में इस बार की राष्ट्रीय शिक्षा नीति डॉक्टर कस्तूरी रंगन जी को प्रधानमंत्री जी ने दायित्व दिया। समाज जीवन की अनेक महानुभावों की एक लंबा परामर्श के उपरांत एक पार्टिसिपेटरी पब्लिक पॉलिसी की डॉक्यूमेंट बनी जो NEP कहा जाता है, NEP 2020 कहा जाता है। ये 21वीं सदी की भारत को विश्व गुरु बनाने की फिलोसॉफिकल डॉक्यूमेंट है। ये भारत की नई पीढ़ी को भारत की मूल जड़ के साथ जोड़ते हुए विश्व की जिम्मेवारी को निभाने के लिए एक साइंटिफिक टेम्पर के साथ, आधुनिक मानसिकता के साथ, प्रजातांत्रिक मूल्यबोधों के साथ, दुनिया की मानवता को संवेदनशीलता के साथ देखने वाला, दिशा देने वाला इसे डॉक्यूमेंट है। 2020 से ये अभी तक लगभग ये संजोग है, 29 जुलाई को इसकी 2 साल पूरा होगा। पिछले 2 साल में स्कूली शिक्षा, उच्च शिक्षा, तकनीकी शिक्षा, शिक्षकों की शिक्षा, एडल्ट एजुकेशन, ऐसे अनेक आयामों में बहुत सारे पहलू में इकट्ठा काम हो रहा है। मैं अगर एक इंडेक्स में आपको NEP की इम्प्लीमेंटेशन की परफॉर्मेंस आपके सामने रिपोर्ट करूं, आपके माध्यम से देश को मैं रिपोर्टिंग करूं, तो ये संतोषजनक है और ये लगभग सही दिशा में समय के हिसाब से आगे बढ़ रहा है। आने वाले कुछ म-, कुछ फीचर्स तो ऑलरेडी लागू हो चुका है, लागू होना शुरू हो गया है। जैसे उल्लेखनीय है, NEP ने कहा भारत की शिक्षा मातृभाषा और स्थानीय भाषा के आधार पे होना चाहिए। इस बार AICTE ने 13 भाषा में इंजीनियरिंग कोर्सेज की पहला साल की पढ़ाई शुरू कर दी है। आने वाले दिनों में मेडिकल साइंस, लीगल लैंग्वेजेस, सरकारी भाषा को मातृभाषा में जोड़ना, जिसके कारण एक बच्चे की क्रिटिकल थिंकिंग, जिस भाषा को बचपन से सुनता है, बोलता है, उसी में पढ़े और लिखे और एक बौद्धिक स्तर की तक, एक निर्दिष्ट आयु तक उसमें ही अगर प्रवास करेगा तो उसे एकदम क्वालिटी परफॉर्मेंस आउटपुट होगा। ऐसे सारा विषय लागू होना शुरू हो गया है। उच्च शिक्षा में और स्वतंत्रता देना, ऑटोनॉमी देना, यूजीसी को अपने परंपरागत तरीके से चीजों को दिखने से परे एक कोलाबोरेटिव उपाय में, और थोड़ा जैसे कहा गया कि इंटरनेशनलाइजेशन होगा, बहुत सारे विदेशी यूनिवर्सिटी को भारत लाना, बहुत सारे भारत की यूनिवर्सिटी को बाहर ले जाना, भारत की नौजवानों को वैश्विक बाजार की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए तैयार करके भेजना, ये सारा दिशा में तेजी से पिछले 8 साल में अनेक काम हुए हैं। लेकिन NEP आने के बाद उसकी एक फोकस पाथवे मिल गया है, वो काम उसमें संतोषजनक रूप में चल रहा है।
आपने मातृभाषा का जिक्र किया, आपकी लगातार कोशिश रही है तमाम भाषाओं के बीच में हिंदी को प्राथमिकता देने की, और उस प्राथमिकता के बीच में हमने बहुत जगह विरोध भी देखे हैं, इसकी वजह क्या है?
देखिए, NEP कहीं नहीं कहा है किसी भाषा को न्यून करो। NEP कहा है कि हम मातृभाषा में पढ़ाएंगे, हम लोकल भाषा में पठन लिखन की काम करेंगे। जब हम मातृभाषा कहते हैं केवल हिंदी नहीं है या केवल इंग्लिश नहीं है। और प्रधानमंत्री जी ने इन दिनों में एक पब्लिक प्लेटफॉर्म में कहा, सारे भाषा हमारा लिए उतना ही आदरणीय है जितना हिंदी और अंग्रेजी है, जितना मराठी है, जितना तेलुगु है, जितना तमिल है, जितना उड़िया है, जितना पंजाबी है, जितना गुजराती है, जितना बंगाली है, जितना असमिया है, जितने जनजातियों की भाषा है, सारे भाषा राष्ट्रीय भाषा है।
सारे भाषा हमारे लिए इक्वल फुटिंग में रहने वाला भाषा है। इसलिए भा-, भारत सरकार की ओर से किसी भाषा को विशेष महत्व नहीं देना, किसी भी एक भाषा को नीचा भी नहीं करना, सर्व भाषा को, क्योंकि देश बहु बहुधा, अ, इलाका में ज्योग्राफी बहुत बड़ा है, बहुत प्रकार की सांस्कृतिक, अ, अवधारणाएं हैं, सभी के अंदर भाषा का भी विभिन्नता है, विविधता है। यह हमारी एकता की एक बड़ा परिचय है। NEP ने कहा है कि मातृभाषा और लोक स्थानीय भाषा, इसमें फलाना ढिमकाना का कोई विवाद नहीं है, बाकी विवाद राजनीतिक है, आप लगा देते हो।
धर्मेंद्र जी, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब हम अपनी देश की शिक्षा व्यवस्था को देखते हैं, आपने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लेकर के आए हैं, उससे पहले की जो हमारी शिक्षा व्यवस्था थी वो किताबी ज्ञान पे ज़्यादा आधारित थी और पिछले कुछ वक्त में देश में स्किल डेवलपमेंट को लेकर के काम शुरू किया गया जो कि फोकस करता है रोजगार की तरफ। अब इस किताबी ज्ञान से स्किल डेवलपमेंट की तरफ जाना, अभी भारत कहाँ खड़ा है और विश्व गुरु बनने की दिशा में अगर हम देखें तो क्या चुनौतियां हैं आपके सामने?
राहुल जी, मेरा ये जो मीडिया प्लेटफॉर्म में आने का एक कुंठा रहता है, सैद्धांतिक कुंठा रहता है, क्योंकि आप एक इतना एक्सट्रीम लाइन खींचते हो और उसमें एक फुल स्टॉप लगा देते हो, वो आदमी उसी में वो लाइन और फुल स्टॉप के अंदर बंधना चाहता है। देखो, आपने कह दिया कि पहले किताबी था, अभी स्किल होगा, ऐसा नहीं है। हमारी देश की शिक्षा व्यवस्था जड़ से जुड़ी हुई व्यवस्था है। हाँ, ये अलग बात है, लंबे समय कॉलोनी के कारण, पराधीनता के कारण हमारी शिक्षा व्यवस्था को, मैं आपको एक विषय कहूं, जब आज से लगभग 700-800 साल पहले अलेक्जेंडर भारत आए, भारत से एक प्रकार से पराजित होकर लौटे, उन्होंने जाते जाते कहा, अरे इस देश को राजा को जीतने के बाद जीता नहीं जा सकता है। इस देश में एक दुनिया है शिक्षकों की, और उस शिक्षकों को हम अख्तियार नहीं करेंगे तो इस देश को नहीं जीता जा सकता है। हमारी शिक्षा उतने ही जड़ से मजबूत है। अभी मैं अभी आधुनिक समय में भारत की रेवेन्यू मैपिंग को पढ़ता हूं। भारत की कोई भी मैनेजमेंट स्कूल में रेवेन्यू यानी जो जमीन की नपाई और टैक्स, ये दोनों की भारत की अभी की व्यवस्था की रूट अगर आप ढूंढोगे तब आप अकबर कालीन जो मंत्री परिषद था, उस मंत्री सभा में मान्यवर तोडरमल जो रेवेन्यू मंत्री होते थे, उन्होंने जो प्रैक्टिस इवोल्यूशन किया था, वो प्रैक्टिस आज भी नपाई में और टैक्स कलेक्शन में आज ही है। तो मैं कैसे कहूं कि मेरा भारत की व्यवस्था किताबी था? कॉलोनी के कारण उनको लगा कि इसकी मूल आत्मा को थोड़ा हिलाए, हिला नहीं पाए। अभी हम सभी के प्रयास से, इसलिए मैंने कहा इस बार की राष्ट्रीय शिक्षा नीति एक फिलोसॉफिकल डॉक्यूमेंट है 21वीं सदी के लिए।
अभी डॉक्यूमेंट ठीक बना है, इसमें आपकी बात सही है। अभी तक जो हमारे पिछले 50-60 साल में ये कहा जाता है, शिक्षा की दुनिया की विशेषज्ञों ये कहते हैं, 1835 में उस अलेक्जेंडर साहब की मनस्थिति को अंग्रेजों ने इंप्लीमेंट करना, कैसे इस देश को अख्तियार करना, एक मैकोले की जी की नेतृत्व में एक मीटिंग हुई, मैकोले मिनट्स के नाम पे एक मैकेनिज्म डेवलप किया जिसको कहा गया कि भाई भारत की आत्मा को थोड़ा हिलाए। लेकिन ये इतना जीवंत और इतना मजबूत वाला शिक्षा से जुड़ी हुई, भारतीयता के साथ जुड़ी हुई दुनिया है, लोक कथा से लेके इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म तक अनेक विषय इसमें पड़ा हुआ है। बहुत सारे शिक्षा की उपलब्धि इसमें है। पिछले दिनों में जिनके हाथ में दायित्व रहा उन्होंने भी किया, लेकिन अभी वो विषय को छोड़ते हुए भारत की नई पीढ़ी को उद्यमी आधारित एक शिक्षा के साथ ले जाना, जिसको मैं थोड़ा एक आपकी शब्द में कहता हूँ, अभी की एजुकेशन सिस्टम में जॉब सीकर से जॉब क्रिएटर बनाने की जर्नी हमने फिर शुरू किया है, जो सभ्यता में कभी था, उसी में स्किल भी आ जाता है, उसी में कौशल्य भी आ जाता है। और दुनिया में भारत की जो यंग पॉपुलेशन है, डेमोग्राफिक डिविडेंड है, जो आने वाले 30-40 साल हमारी पक्ष में रहेगा, यही हमारी समय है चौथी औद्योगिक क्रांति में दुनिया को सेवा करने का, दुनिया में धनी बनने का।
जी, आप पीछे इतिहास की तरफ चले गए। मैंने जब किताबी ज्ञान की बात की थी तो मैं वही 50-60 साल पहले की बात कर रहा था, लेकिन आप और पीछे चले गए। राजा टोडरमल का आपने जिक्र किया। अब से कुछ दिन पहले गृह मंत्री ने भी इतिहास की बात की थी और उन्होंने कहा था कि मुगलों को लेकर जो लिखा गया और चोल वंश, मौर्य वंश, इन सब का जो इग्नोर किया गया, उसके बाद नए इतिहास की ज़रूरत है। क्या आप मानते हैं कि नया इतिहास लिखने की ज़रूरत है?
देखो, मैं गृह मंत्री जी को बड़े बारीकी से सुनता हूँ और उनको प्रैक्टिस भी करता हूँ, उनकी बातों को प्रैक्टिस करता हूँ। उन्होंने बड़े स्पष्टता के साथ कहा है, हमें किसी भी चीज को मिटाना नहीं है। हमारे वहाँ, मेरे को बताइए, कौन आईएसबी में या कौन सी मैनेजमेंट स्कूल में तोडरमल के ऊपर एक टॉपिक पढ़ाया जाता है, एक कोर्स है, क्या उसमें एक इंस्टीट्यूशनलाइज कोर्स नहीं होनी चाहिए? होनी चाहिए, किसी की द्विमत नहीं है। आप करने से आप क्यों कहते हो कि हम इतिहास बदलना चाहते हैं? हम इतिहास में एक लंबा लकीर और खींचना चाहते हैं, जो हमारी विरासत में है, जो हमारी परंपरागत इतिहास में है।
भारत में पिछले ढाई हजार साल में, मैं फिर जी में, मैं उड़ीसा से आता हूं, मैं बचपन से लोक कथा में और मेरे परंपरागत इतिहासकारों से ये सुना हूं कि हमारे वहां सम्राट खारवेल होते थे। कलिंग युद्ध के उपरांत उड़ीसा की उत्कल की अभ्युदय के लिए कलिंग खारवेल के नेतृत्व में एक विशाल साम्राज्य बनी। उसकी कुछ शिल शिलालेखा में प्रमाण भी मिलता है पाली भाषा में। अगर उसको क्या आवश्यकता नहीं है उसी को अभी सर्वभारतीय स्तर पे ले आने के लिए? एक मेरे राज्य में एक, मैं जिस जिले से आता हूं उस जिले से 15-16 साल के एक लड़का नाविक था, नौका चलाता था। अंग्रेजों ने उनको कहा कि तुम हमको दूसरे पारी में ले जाओ, हम टैक्स वसूलने जाएंगे। वो मना क्या, नहीं ले जाऊंगा। बोले गोली मार देंगे तेरे को। नहीं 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 ले जाऊंगा, गोली मार दिया। बाजी राउत के नाम पे उसका परिचय है। अभी मैं वीरेंद्र सहवाग जी को धन्यवाद दूंगा, उन्होंने दो, दो तीन साल पहले उनके बारे में ट्वीट किया। क्या इसको ले आना हम इतिहास को बदलना कहेंगे? जिन्होंने लेखा उनको छोड़ दिया था, अभी हम उनको जोड़ रहे हैं। हम तो अभी जोड़ने के काम पे लगे हैं, इसलिए हम लंबा लकीर खींच रहे हैं। इसी को गृह मंत्री जी ने कहा है, यही हमारी सरकार की नीति है। हम किसी को छोटा नहीं करना चाहते, हमारी विरासत में जो चीज है उसको हम बड़ा करना चाहते हैं।
धर्मेंद्र जी, लेकिन इस लकीर को खींचने के चक्कर में कुछ लोग और ज़्यादा ही आगे बढ़ जाते हैं। वो ताजमहल तक पहुंच जाते हैं, वो कुतुब मीनार तक पहुंच जाते हैं और वो इतिहास को कुछ दूसरी दिशा में ले जाते हैं।
देखिए, अभी हमारे, हम लोग, अ, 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 संविधान से चलते हैं, कानून से चलते हैं। हमारे लिए संविधान और कानून सर्वोपरि है। इसीलिए जो कानूनी व्यवस्था में वाजिब है, योग्य है, वही होगा इस देश में। मोदी जी के समय में कानून की राज चलता है।
आपने कानून व्यवस्था की बात की तो इन दिनों कानून व्यवस्था को लेकर के दिक्कत और परेशानी शुरू है और वो पिछले तीन दिन से अग्निवीर जो नई योजना है उसको लेकर के हो रही है। आपके मंत्रालय से बहुत सीधा सीधा जुड़ा ये एक सब्जेक्ट है। आप क्या कुछ चीज़ों को आप स्पष्ट कर पाएंगे? बहुत सारे लोगों के मन में इस बात को लेकर के भ्रम है, इस योजना को लेकर भ्रम है और सबसे बड़ी इनसिक्योरिटी है कि इसके बाद हमारा क्या होगा।
देखिए, पिछले दो साल से इस विषय पे सरकार की संबंधित लोगों ने बड़े गहनता के साथ, बड़े गंभीरता के साथ विचार किया है। दुनिया भर की अगर हम समीक्षा करते हैं, एक समय था कहा जाता था किस सेना में कितने संख्या के सैनिक है। एक समय आया है कहा जाता है किस सैनिक का स्ट्राइक, कुछ किस कौन सी सेना की स्ट्राइकिंग, टेक्नोलॉजिकल स्ट्राइकिंग कैपेसिटी कितना है।
कुछ दिन पहले सऊदी अरब को जैसे बड़े ऑयल कंपनी में ड्रोन में आके कोई अटैक करके चला गया, पता ही नहीं चला कौन आया कौन अटैक किया। आज वारफेयर बदल चुके हैं, टेक्नोलॉजी आ चुका है, इसीलिए दुनिया की सेना की चरित्र बदल रही है। भारत को उस हिसाब से बदलना चाहिए, इसलिए विशेषज्ञों की ओपिनियन आई, इसीलिए एक नया पद्धति लाया गया है जिसमें यह कहा गया है कि भारत की सेना और कॉम्पिटेंट हो और नौजवान हो और बड़ा लीनियर हो, बड़े लड़ाकू हो। इसके लिए एक प्रक्रिया उन्होंने अग्निपथ स्कीम लेके आया, उसमें एक प्रक्रिया अपनाई, अग्निवीरों की कल्पना लाया। 100 में से 25 अग्निवीर आने वाले कैरियर में 15-20 साल तक सेना में चलेंगे। 4 साल में एक सिटीजन आर्मी के कंसेप्ट में कई सारे बच्चों को प्रशिक्षित किया जाएगा, सेना के हिस्सा माना जाएगा। उस समय में उनकी तनख्वाह, उनकी कंपनसेशन, उनकी सोशल सिक्योरिटी यानी लाइफ सिक्योरिटी की सारे व्यवस्था इक्वल किया जाएगा। उस समय में 10वीं का कोई लड़का उसमें एंट्री किया होगा 17 साल में, इस 4 साल के बाद उसको 12वीं का सर्टिफिकेट ऑटोमेटिक रूट पे मिल जाएगा। ये हमारी विभाग की जिम्मेवारी है, हमने उसको प्लेस किया है। उस समय में अगर कोई 12वीं का लड़का आके डिग्री करना चाहेगा, इग्नू ने ये ऑफर किया है, आपके लिए कस्टमाइज कोर्स बना दिया जाएगा। आप काम करते हुए, अभी NEP ने ये कहा है, काम करते करते ऑन जॉब लर्निंग को भी क्रेडिट में कन्वर्ट किया जाएगा। उसको उस लर्निंग को क्रेडिट में कन्वर्ट करके उसको एक मिनिमम एग्जामिनेशन पैटर्न में, new model of hybrid model of examination pattern में उसको डिग्री की अंदर ले लिया जाएगा। वो जब जाएगा 4 साल के उपरांत उसको सेवानिधि उसके हाथ में रहेगा, उसको स्किल की सारे आधुनिक गुण उसको टॉपअप कर दिया जाएगा। इस प्रकार की जॉब मार्केट के लिए industry ready, service sector ready उसको तैयार कर दिया जाएगा। कई सारे सर, राज्य सरकारों ने, भारत सरकार की स्वयं गृह मंत्री जी ने कहा है सीएपीएफ में उनके लिए आरक्षण दे दिया जाएगा। नौजवानों के मन में स्थितावस्था जब बदलती है, थोड़ा ओह होना स्वाभाविक है। मैं उसको कोई बहुत अस्वाभाविक नहीं मानता हूँ। हमारे बच्चे हैं, उनको किसी ने कहा कि भाई हमने पिछले 2 साल में तैयारी किया है, हमारा क्या? सरकार ने कहा कि एक बार वन टाइम रिलीफ आपको दे दिया जाएगा, 23 साल तक इस बार आपको अकोमोडेट कर लिया जाएगा। सरकार ओपन है कुछ विषय पे। सरकार की जिम्मेवारी भारत को आधुनिक बनाना, सुरक्षित बनाना, और जो बच्चे इस अग्निवीर की नेटवर्क में आएंगे, अभी आपकी फोरम में माननीय रक्षा मंत्री जी ने बड़े जिम्मेवारी के साथ उसको उल्लेख किए हैं कि भाई इनकी सामाजिक मर्यादा बढ़ जाएगी। भारत के सारे लोग इस प्रकार की सेना के प्रति जो आदर समाज की है, उस आदर के साथ उनको अपने अपने वर्टिकल में, आज तो मैंने देखा कुछ प्राइवेट सेक्टर के लोगों ने कहा हम उसको प्राथमिकता से नौकरी देंगे, इसलिए उसमें कोई घबराने की, कोई कंफ्यूजन की, कोई कम्युनिकेशन गैप के कारण नहीं है। बाकी इस देश में कुछ तबके हैं, उनको सियासत करना है, उनको देश कहाँ चिंता है, उनको तो अपना सियासत की चिंता है, हम उनको कहाँ समझा पाएंगे।
आपको लग रहा है इसके पीछे पॉलिटिकल पार्टीज हों? सवाल मेरा एक और इससे जुड़ा हुआ है, पिछले कुछ वक्त से ऐसा क्यों हो रहा है कि सरकार कोई भी कानून लेकर आती है उसका विरोध प्रदर्शन कोई एक बड़ा तबका करना शुरू कर देता है, चाहे वो कृषि कानून हो, चाहे वो सीएए हो और चाहे अब ये अग्निवीर हो।
देखिए, आप उसमें से और दो तीन चीज को जोड़ दीजिए, डीमोनेटाइजेशन को जोड़िए, आप जीएसटी को जोड़िए, आप उरी को जोड़िए, आप बालाकोट को जोड़िए, सारे को जोड़िए। इस सरकार की चरित्र है बड़ा सोचना, देश के लिए सोचना, अपने लिए नहीं सोचना। ये एक मूल फर्क है। जब हम लोग बड़ा सोचते हैं, निडर होकर तय करते हैं, देश के लिए तय करते हैं, कुछ मित्रों के मन में शंका होना स्वाभाविक है। जिनकी देखो डेमोक्रेसी में असहमति और शंका, इसको मैं अन्यथा नहीं लेता हूं। जिनके मन में जेन्युइन शंका और असहमति उनको समझाया जा सकता है, लेकिन जो जाके सोए रहेगा उसको उठाया नहीं जा सकता है। और भारत की डेमोक्रेसी में कुछ लोगों की अगर उनकी हिम्मत नहीं बड़ा काम करने के लिए, मोदी जी में हिम्मत है बड़ा काम करने के लिए, रिस्क लेने के लिए, देश को समझाने के लिए, तो नहीं करना चाहिए क्या? करना चाहिए, देश के हित में हो रहा है। आज देखिए जीएसटी की कलेक्शन देखिए, लोग आग्रह से टैक्स भर रहे हैं, टैक्स की नेट बढ़ रहा है, टैक्स आता है तो जाता कहाँ है? प्रधानमंत्री आवास योजना बनता है, सौभाग्य योजना में हर घर को बिजली पहुंचती है, हर घर को एलपीजी सिलेंडर पहुंचती है, नल में जल पहुंचती है, और चंद लोगों के लिए नहीं, सभी के लिए। हमने कहा था सबके लिए बनाएंगे, तो जीएसटी बढ़ा तो हमने खर्चा गांव में बढ़ाया। इस बार बजट में 6 लाख करोड़ रुपया की कैपेक्स सरकार की बजट से खर्चा होती है, रोजगार सृष्टि होती है, लोगों की घर में पैसा जाता है। पिछले दिनों में क्यों नहीं किया, फिर हम क्यों उत्तर देंगे उनकी? जनता को तय करना पड़ेगा, जनता तय कर रही है, इसलिए हमारे ऊपर भरोसा लोगों की है, इसलिए हम साहस के साथ देश के लिए काम कर रहे हैं। गलती हो जाता है तो माफी भी मांग लेते हैं।
इस विरोध प्रदर्शन में एक नाम आया था जिस दिन हुए ये शुरू, उसमें आइसा का नाम आया। आइसा मतलब जेएनयू का नाम आया। और जब जेएनयू की हम बात करते हैं तो कुछ वक्त पहले एक और चर्चा में बड़ा पाठ्यक्रम वहाँ उठा था, आतंकवाद विरोधी पाठ्यक्रम, जिसको लेकर के बड़ा बवाल भी हुआ था। जब जब सरकार कोई कदम उठाती है तो ये विरोध की आवाज़ें किस खास संस्थानों से ही क्यों आती हैं?
देखो, जेएनयू की चरित्र भी इस बीच में बदल गया है। देखो, मैं कोई इस प्रकार के, मैं एक संवेदनशील मन की व्यक्ति हूँ। देखो, कोई भी चीज कुछ स्थायी नहीं होता है राहुल जी। हमें देश में डेमोक्रेसी की मूल स्पिरिट को समझना चाहिए। विरोध को बहुत आपत्ति नहीं करनी चाहिए, असहमति को आपत्ति नहीं करनी चाहिए। एक शर्त है, वो जेन्युइन है या नहीं है। प्रजातंत्र में वितर्क होगा, चर्चा होगा, डायलॉग होगा, सहमति होगा। अच्छा, बहुत सारे देशों में, चाइना में कभी असहमति का शब्द कभी सुने हैं क्या? विश्व में कई सारे देशों में असहमति का शब्द, शब्दकोश में असहमति विषय ही नहीं होगा, हमारे देश में है। इसलिए हम इसको क्यों अन्यथा लेते हैं? यही तो प्रजातंत्र की शर्त है।
जी।
लेकिन फाइनली लोगों की ऊपर छोड़ दिया जाता है, लोग तय करते हैं। हम तो सारे पिछले आजादी के 75 साल के उपरांत हम जिस पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, अरे हम तो अमानत जब्त करने वाले लोग थे। दशकों तक हमारी अमानत जब्त होती थी। दस हजार वोट आ गया तो हम सिनेमा देखने चले जाते थे, अरे दस हजार वोट आ गया। आज लोगों के आशीर्वाद से मोदी जी दो दो बार शासन कर रहे हैं, ये लोगों के आशीर्वाद है। गलती करेंगे तो लोग निकाल देंगे, अगर सही करेंगे तो दोबारा चुन के भेजेंगे। लेकिन डरना क्यों और असहमति को क्यों अस्वीकार करना? ये डेमोक्रेसी है, होने दीजिए।
जी।
बाकी कुछ लोग, जो लोग देश की संपत्ति को गलत तरीके से, भाई आप संस्था बनाओगे, कंपनी, नॉन प्रॉफिटेबल कंपनी, अखबार छपाने के लिए जमीन ले जाओगे सरकार से, बाद में फिर आपकी पार्टी से उसमें से लॉस हो रहा है करके पैसा डालोगे, फिर एक संस्था बना के आप आरओसी को फर्ज करके उस कंपनी को फिर बदल के मालिकाना वाला कंपनी बना दोगे। क्यों? आप बड़े घर के लोग हो, इसीलिए आप कहोगे कि हमें नहीं पूछना चाहिए, हम राष्ट्रीय संपत्ति हैं। आप देश की 2000 करोड़ रुपया की संपत्ति ले जाओगे, आप कानून के ऊपर हो क्या? उन लोगों की असहमति को हम क्या कर पाएंगे? लड़ेंगे प्रजातंत्र में, लोगों को समझाएंगे, देखो सही क्या गलत क्या है, लोग तय करेंगे।
सर, समय की बाध्यता है, लेकिन मैं चलते चलते आपसे ये ज़रूर एक बार से, चूंकि अभी का जो करंट इशू है वो नौजवान जो इस वक्त सड़कों पे हैं उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, नौजवान सड़क पे नहीं है, ये बात देखो, मैं आपसे क्यों डिफर करूं? मैंने अभी तो वकालत कर रहा था कि भाई असहमति होगी, आपकी एक मत है, मेरा दूसरा मत है। अग्निवीर को लेके एक जेन्युइन कंफ्यूजन अगर है तो सरकार पिछले 4 दिन से एक एक विषय करके सारे तमाम सरकार की तमाम जिम्मेवार नेतृत्व, विशेष करके रक्षा मंत्री जी और गृह मंत्री जी उस विषय पर स्पष्टता दे रहे हैं।
जी।
ये हमारी टॉप लीडरशिप है, प्रधानमंत्री के बाद ये हमारी टॉप लीडरशिप ये स्पष्टता दे रहे हैं। इसलिए मैं नहीं मानता हूं, और हम लोगों की छोटी-छोटी उसमें से भूमिका है, हम विषयों को स्पष्टता के साथ बता रहे हैं, इसमें डायलॉग कर रहे हैं, इसमें से क्लैरिफिकेशन कर रहे हैं, इसको संभाल रहे हैं। इसमें हम लोगों को भरोसा है चीज संभलेगी, लोग समझेंगे।
लेकिन कुछ लोग अगर आज जिन्होंने बिहार में बंद किया, नौजवान बंद किए या बड़े घरों की नौजवानों ने रास्ते पे आया, ये ये प्रजातंत्र है, वो लोगों को तय करना पड़ेगा, लोगों को सोचना पड़ेगा, हम समझा पाएंगे लोगों को, मेरा भरोसा है।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। और उम्मीद है कि जो आपकी अपील है वो नौजवानों तक पहुंचेगी। जो आपने स्पष्टीकरण खासतौर से शिक्षा को लेकर के दिया, यो अग्निवीर पर जो पूरी योजना है उसको लेकर के, वो शायद बहुत क्लियरिटी करे उनके दिमाग में। बहुत बहुत धन्यवाद।